और दली के बवाना की जिस खबर का भी जिक्र किया गया था बवाना में एक फैक्टरी में भीशवन आग लग गई है बवाना के N ब्लॉक में प्लास्टिक दाने की फैक्टरी में यह आग लगी है सूचना के बाद मौके पर दमकल विभाग की 15 गाडियां पहुंच चुकी है अब दमकल विभाग की 15 गाडियों के पहुंचने का मतलब आप भी समझते हैं कि आग बहुत बड़ी रही है और आग पर काबू पाने की कोशिश इस वक्त फायर फाइटर्स कर रहे हैं सीधी तस्वीरें आपको दिल्ली के बवाना इलाके से हम दिखा रहे हैं और मेरे सायोगी प्रमोद शर्मा मेरे साथ लगातार बने हुए है प्रमोद यहाँ पर 15 गाडियां मौके पर पहुंची है तस्वीर भी हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं जिसमें साफ पता लग रहा है कि यह तो आग बहुत ही गंभीर और बहुत ही भयानक आग लगी है यहाँ पर कोई लोग तो मौजूद नहीं है अंदर और किस वज़ा से आग लगी है इस बारे में कोई जानकारी सपष्ट हुई है क्या तो अभी तक किसी के फसे होने की अभी तक तो कोई जानकारी नहीं आई है लेकिन अभी जो है फायर फैटिंग काम जा रही है आग पे काबू को पानी की कोशिश की जा रही है जिसके बाद ही बज़ा साफ हो पाएगी कि कही कोई अंदर तो नहीं फसा हुआ था लेकिन आज बच्के 51 मिनट पे कॉल मिलने का पंदरा गाडियों को अभी लगाए गया है आज पे अभी तक कंट्रोल पूरी तरीके से नहीं पाया गया है और लगातार प्लास्टिक की फैक्टरी होनी की वज़े थे आज जो है वो धहदक कर एकदम से फैल जाती है तेजी से आज पैली है और पूरी तरीकते काबू पालिया जाएगा तो उसके बाद यह साब रख़ाएगा कि आज लगने के कारण क्या थी क्या जानवाल की फानी कितनी हुई है लेकिन व्लाल पूरी इलाके को खाली करा लिया गया है और आज-पास की जो इलेक्रिसिटी है उसे बं तो गनीमत यहीं रहेगी कि किसी व्यक्ति की जान इस पूरे हादसे में नहीं जाएगी क्योंकि 15 गाड़ियों का मौके पर पहुंचना, प्लास्टिक की फैक्टरी में इतनी भीशन आग का लगना और आप देखिए कि आग की लप्टों से पूरा आस्मान काले धुएं से भर जाना, यह दिखाता है अपने आप में की कितना बड़ा हादसा है और फिर प्लास्टिक दाने की फैक्टरी है, तो जो आग लग रही है उसका धुआ भी इतना ज्यादा काला, इतना ज्यादा प्रदूशन से भरा है कि आसपास रहने वाले लोगों को दूर दूर तक रहने लेकिन रहत की बात यही है कि फायर फाइटर्स पहुँच चुके हैं, 15 गाड़िया पहुच चुकी हैं, जल्दी ही यह खबर भी सामने आ जाएगी कि आग पर काबू पा लिया गया है और किसी के भी फसे होने क्या शंका नहीं है